दोस्तों, जब भी computer data operator job vacancy की बात हो या फिर आज के सिचुएशन के अनुसार वर्क फ्रॉम होम जॉब की बात हो, तो एक बात का जिक्र जरूर होता है भी आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का नॉलेज कितना है। क्योंकि दोस्तों आज के ज़माने में ऑफिशियली वर्क को कंप्लीट करने में आपको कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज तो चाहिए चाहिए, उसके साथ साथ में आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल हो गया या फिर इंटरनेट का हो गया, इनका नॉलेज भी होना बहुत ही ज़रूरी है। क्योंकि दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसे आप अपने ऑफिस का जो घंटों का काम है उसे आप कुछ मिनटों में ही पूरा कर सकते हो। तो दोस्तों अगर यूं कहें भी आज के फील्ड में आपको हर ऑफिशियल जॉब के लिए माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल सीखना बहुत ही जरूरी हो गया है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के Pivot Table के बारे में सीखेंगे कि हम किस तरीके से Pivot Table का ऑप्शन का यूज करके हमारे ऑफिस का वर्क होता है उसे हम शॉर्ट किस तरीके से कर सकते हैं, यानी कि जिस काम में हमारा पूरा दिन लग जाता है उसे हम कुछ मिनटों में ही पूरा कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही एक नॉलेजेबल रहने वाली है। अगर आप एक्सेल को स्टेप टू स्टेप प्रैक्टिकल तरीके से सीखना चाहते हो तो आज की इस वीडियो को आप एंड तक पूरा जरूर देखना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर भी कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो प्लीज इस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम आगे भी इसी तरीके की वीडियो और भी लाते रहेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों हमने इस Pivot Table को समझने के लिए यहाँ पे कुछ सिंपल सा एक छोटा सा हमने रिकॉर्ड तैयार किया हुआ है। इस सबसे पहले हम इस रिकॉर्ड को समझते हैं, बाद में हमें Pivot Table के बारे में अच्छी तरीके से जानकारी हो जाएगी कि हम इसको Pivot Table में किस तरीके से शॉर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैंने हेडिंग यहाँ पर दी हुई है, डेट है मेरे पास, उसके बाद में कस्टमर का नेम है, उसको कितनी आइटम, क्या आइटम सेल की है, कितनी क्वांटिटी में सेल किया है, क्या रेट लगा है और टोटल उसकी अमाउंट कितनी बन गई है। तो दोस्तों जैसे कि मेरे पास यहाँ पर एक डेट है 1/4/2021 की, उसमें मेरे पास एक कस्टमर का नाम है सुरेंद्र कुमार, उसको हमने बॉल पेन सेल किया हुआ है, क्वांटिटी हमने इसको 5 सेल करी है, एक का रेट 10 रुपये है तो टोटल 50 रुपये की अमाउंट है जो बन गई है। इस तरीके से हमने 5 हमारे पास कस्टमर है, ये वह 1 2 3 4 5 6 कस्टमर है और बाद में इन्हीं 6 कस्टमरों को हमने वापस आगे रिपीट भी किया है। डेट अलग अलग है। अब जिस कस्टमर को एक बार जो स्टॉक आइटम की है उसको बाद में अलग स्टॉक आइटम भी उसके पास में गई हुई है। रेट अलग हो सकता है, क्वांटिटी भी अलग है तो अमाउंट भी अलग होएगी। तो अगर इस तरीके के जैसे डाटा है, अब आपके ऑफिस में आपके हजारों की संख्या में इस तरीके के रिकॉर्ड होते हैं। तो अब अगर आपसे ये बात पूछी जाए भी आज तक इस कस्टमर का मैं रिकॉर्ड बताए, मान लीजिए आपके कोई राम कुमार के नाम से अगर कोई कस्टमर का रिकॉर्ड पूछ लिया जाए भी राम कुमार को आज तक हमने क्या क्या स्टॉक आइटम सेल करी है, या आपसे ये बात पूछ ली जाए भी आज तक जो हमारे पास जो स्टॉक आइटम है बॉल पेन, ये बॉल पेन हमने आज तक किन किन कस्टमरों को सेल कर दी है। अगर हम रेट की बात करें तो ये बात पूछी भी जा सकती है, अभी आज तक हमने आठ रुपए में जो बॉल पेन है वो किस किस कस्टमर को सेल करी है, यानी कि किसी भी टाइप के अंदर आपसे कोई रिकॉर्ड पूछा जा सकता है। तो दोस्तों अब जैसे हमारे पास यहाँ पे राम कुमार है, अब ये राम कुमार है तो हमारे पास राम कुमार पे यहाँ पर भी हमने इसको सेल किया हुआ है, अब यहाँ पर भी सेल है, लेकिन यहाँ पर इसकी जो स्टॉक आइटम है वो अलग है, वो मार्कर है। तो इस तरीके से एक बार हमने फिर राम कुमार को यहाँ पर फिर भी सेल किया और यहाँ पर हमने राम कुमार को बुक सेल करी है। तो अगर हम ये चीज़ देखना चाहिए भी राम कुमार ने आज तक हमारे से क्या क्या प्रोडक्ट्स परचेज किए हैं, तो अगर ये तो जैसे हमारे तीन रिकॉर्ड है तो हम इसको देख के बता सकते हैं। अगर ये हजारों की संख्या में हो तो हमें बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो सकती है। अब ये हो सकता है जैसे कि हमारे पास एक बॉल पेन है, तो ये बॉल पेन आज तक हमने किन किन कस्टमरों को सेल करी है, जैसे कि बॉल पेन यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, उसके बाद यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, तो यानी कि चार पांच बार हमने बॉल पेन को सेल किया हुआ है, लेकिन सभी के कस्टमर अलग अलग है, सभी के रेट अलग अलग हो सकते हैं। तो हमें Pivot table की जरूरत पड़ती है इस इस टाइप के डाटा को शॉर्ट करने के लिए। क्योंकि दोस्तों अब ये अगर हमारे कोई किसी पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर में अगर वर्क किया होता तो वहां पर उस सॉफ्टवेयर में इसको डाटा को शॉर्ट करना आसान हो जाता है, लेकिन हमने इसको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को ही एक तरीके से सॉफ्टवेयर का हम रूप दे देंगे जिससे कि हमारा डाटा आसान हो जाएगा। तो दोस्तों इसके लिए हमें पाइवट डाटा का यूज करने के लिए सबसे पहले हम इंसर्ट बटन पे हम जाएंगे। इंसर्ट बटन पर यूज हम करेंगे तो आपको इस टेबल के ऑप्शन के अंदर यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेगा Pivot table, इसको हम क्लिक करेंगे। तो जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो आपसे ये जो जितना आपका डेटा का जो रेंज है वो यहाँ पर ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों इसके लिए आपको एक बात में ध्यान रखना है, जो भी आप डाटा बनाए उसकी हेडिंग आपको देनी बहुत ही जरूरी है, जैसे कि डेट हो गया, कस्टमर का नाम हो गया, आइटम होगी, तो ये जो हेडिंग है हमारी येलो कलर में ये देना कंपलसरी है, अदरवाइज जो इसका Pivot table है इसको प्रॉपरली समझ नहीं पाएगा। और उसके बाद में यहाँ पर इस Pivot table के अंदर कई ऑप्शन हमारे से पूछेगा। ये तो हमारी आगे रेंज यानी कि सीट वन के से यहाँ से ए से लेके एफ पंद्रह तक, यानी कि ये जो पूरा हमारा फील्ड इसने सेलेक्ट किया हुआ है। उसके बाद में आगे भी choose you are the want the pivot table report to be placed, भी आप जो रिपोर्ट देखना चाहते हो आप इसी वर्कशीट पे देखना चाहते हो या फिर आपको नई वर्कशीट पे लेके जाना है। अब नई वर्कशीट का मतलब जैसे यहाँ पर हमारे पास सीटें जो बनी होती है, जैसे सीट वन है, टू है, थ्री है, फोर है, आप अलग सीट पे देखना चाहते हो या इसी जो हमारे पास ये जो रिपोर्ट आ रहा है इसी में देखना चाहते हो, तो हमें हमेशा नई वर्कशीट पे डाटा बनाना चाहिए। तो हम इसको करेंगे ओके।
जैसे हम ओके करेंगे तो आप देख रहे हो यहाँ पे जो सीट नंबर तीन है वहां पर ऑटोमेटिक आ गया। अब जो हमारा मेन रिकॉर्ड है वो सीट वन पर है और अब हमारा जो डाटा की जो शॉर्टिंग होएगी वो सारा सीट नंबर तीन पर रहेगी। अब जैसे हम तीन पे करेंगे तो हमारे पास ये प्राइवेट डाटा की जो फील्ड लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी। तो दोस्तों आप देख रहे हो यहाँ पर ये जो ऊपर हेडिंग के जो हमने नाम दिए थे, डेट, कस्टमर का name, item, quantity, rate, amount, ये यहाँ पर इसने ऑटोमेटिक इसको हेडिंग मानते हुए इसको यहाँ पर डेटा को ला दिया। अब इसमें से हमें को हमको सिलेक्ट करना है भी हमें क्या चीज डेटा रेंज करनी है, किस डेटा को हमें शॉर्ट करना है। तो हम यहाँ पे जिस जिसको डाटा को आपको चाहिए यहाँ पर आपको अलग अलग ऑप्शन भी मिलेंगे। फिर आपको रिपोर्ट को फिल्टर करना है, कॉलम लेबल करना है, रो लेबल करनी है या इसकी वैल्यू देखनी है। तो दोस्तों हम बिल्कुल सिंपल तरीके से शुरुआत करते हैं। अब सबसे पहले हमें ये चीज़ देखनी है कस्टमर का नाम। जैसे हम इस कस्टमर नेम पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये देखो जो कस्टमर का नाम है वो इस रो में आ जाएगी, क्योंकि अब देखो जैसे इस पर हम क्लिक करेंगे तो ये हमारा डाटा फील्ड वापस ओपन हो जाएगा और ये जो कस्टमर का नाम है ये ऑटोमेटिक अब ये रो लेबल में आ गया। अब रो का मतलब ये इस तरीके से एक दो तीन चार रो में दिखाएगा। अगर आप इसको ड्रैग करके इसके कॉलम में डालोगे तो आपका ये कॉलम वाइज डाटा हो जाएगा इस तरीके से। तो हमें जो कस्टमर का नाम है तो हमेशा वो रो लेवल में ही लेना चाहिए, क्योंकि कस्टमर का नाम जैसे अब हमारे पास तो जो कस्टमर है उनके नाम यहाँ पे फिक्स है। अब यहाँ पर देख रहे हो अजय कुमार दो या तीन है जी, आपके पास पचास बार है तो भी आपको यहाँ पर एक बार ही शो करेगा। अब हम बात करते हैं आइटम की, भी हमने आज तक किस कस्टमर को कितना आइटम सेल किया है। तो इसके अंदर आपको आइटम सेलेक्ट करना है। तो जैसे आप आइटम को सेलेक्ट करोगे तो आइटम की जो डिटेल है वो इनके नीचे यहाँ पर इसके ग्रुप में आ जाएगी। यानी कि आज तक हमने अजय कुमार को बॉल पेन और पेंसिल सेल किया है, प्रवीण को हमने मार्कर और पेंसिल सेल करी है, राजू को बुक और मार्कर हमने आज तक सेल किया हुआ है, राम कुमार को बॉल पेन, बुक और मार्कर हमने तीनों ही सेल किया हुआ है। तो इस तरीके से डाटा यहाँ पर आ जाएगा। अब हम बात करते हैं इसकी वैल्यू की। अब इसको एक बार मैं यहाँ से आइटम को हटा देता हूँ। अब इसकी बात करते हैं हम क्वांटिटी की, और क्वांटिटी को हम लेते हैं यहाँ पर इसकी वैल्यू में। जैसे ही हम इसको वैल्यू में डालेंगे इस वैल्यू के फील्ड में, तो आप देख रहे हो भी हमने अजय कुमार को अभी तक 22 क्वांटिटी सेल करी है। यानी कि हमने 22 कोई भी जिसको क्वांटिटी है वो टोटल आइटम है, इसके अंदर मार्कर भी हो सकता है, पेन भी हो सकता है, बॉल पेन भी हो सकता है, पेंसिल भी हो सकती है। तो हमने ये 22 क्वांटिटी इसको सेल करी है। अब हमें यहाँ पर ये पता नहीं चल रहा कि अजय कुमार को हमने ये जो 22 आइटमें सेल करी है वो क्या करी है। अगर हम इस रिपोर्ट की अगर बात देखें तो आपको यहाँ पर हम वेरीफाई कर लेते हैं। जैसे अजय कुमार यहाँ पर आ गया, अब सात क्वांटिटी तो उसको यहाँ पर हमने सेल करी हुई है और उसके बाद में पंद्रह यहाँ पर भी सेल है, यानी कि पंद्रह और सात बाईस। अब आइटम आपके पास अलग अलग हो सकती है। अगर हम आइटम की डिटेल देखना चाहें भी आइटम क्या बाईस में, तो आपको इस पे बाईस पर आकर डबल क्लिक करना है। जैसे ही हम डबल क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक वर्कशीट नंबर चार ओपन हो जाएगी और इसमें इसकी डिटेल आ जाएगी अजय कुमार की।
अब अजय कुमार को दो चार में आपने अजय कुमार को बॉल पेन भी सेल किया है, क्वांटिटी उसके पंद्रह थी, रेट उसका बीस रुपये था, तीन सौ रुपये की उसकी वैल्यू थी। इस तरीके से एक चार को आपने अजय कुमार को फिर पेंसिल भी सेल करी है, सात क्वांटिटी थी और चार पे रेट था, अट्ठाईस रुपये इसकी वैल्यू बन गई। तो इस तरीके से इसका जो रिकॉर्ड है डबल क्लिक करते इस पर आ जाएगा। अब हम इसकी देखना चाहें भी टोटल अमाउंट कितने रुपए का हमने सेल कर दिया, तो हम अमाउंट पर जाएंगे और अमाउंट को ड्रैग करके इसको भी हम इसकी वैल्यू में डाल देंगे। जैसे इसको वैल्यू में डालेंगे तो आप यहाँ पर देख रहे हो इसकी वैल्यू भी आ गई। आज तक हमने अजय कुमार को बाईस क्वांटिटी सेल करी है और टोटल तीन सौ अट्ठाईस रुपए का अभी तक इसको हम सामान सेल कर चुके हैं। इस पर हम क्लिक करेंगे तो ये डाटा फील्ड रेंज है जो वापस आ जाएगी। और इसी तरीके को अगर हम फिल्टर करना चाहें आइटम वाइज, ठीक है, कौन सी आइटम किसको कितना बेचा है, तो अब आइटम को यहाँ पर इसके फिल्टर के रेंज में हम डाल देंगे। तो जैसे हम फिल्टर के रेंज में डालेंगे तो आप यहाँ पर देख रहे हो ये आइटम का जो नाम है ऊपर हेडिंग में आ जाएगा और यहाँ पर इसके फिल्टर का निशान आ जाएगा। अब आपको सारी आइटमें यहाँ पर शो करेगी। अब जैसे आप मार्कर है तो मार्कर पर क्लिक करोगे तो मार्कर हमने आज तक किस किस को सेल किया है, कितनी क्वांटिटी सेल करी है और उसकी अमाउंट कितनी है, तो वो यहाँ पर डाटा सारा शो हो जाएगा। यानी कि मार्कर हमने अभी तक प्रवीण को बेचा है दस क्वांटिटी, राजू को भी बेचा है सौ क्वांटिटी और राम कुमार को दो पीस, यानी कि टोटल एक सौ बारह पीस हमने सेल करे हैं और उनके कस्टमर की डिटेल भी यहाँ पर आ गई है। तो इस तरीके से अगर आप कस्टमर वाइज देखना चाहो भी किस कस्टमर को हमने कितना सामान किया है, तो आप इस कस्टमर को भी यहाँ पे इसके फिल्टर रेंज में हम यहाँ पे ड्रैग करके ला सकते हैं। तो अब यहाँ पर देख रहे हो इस कस्टमर का नाम भी अब इस फिल्टर में आ गया। तो हम आइटम को करेंगे यहाँ पे वापस ऑल पे, और अब यहाँ पर कस्टमर का नाम आपको यहाँ पर दिखाएगा। अब जैसे हम इस पे अजय पे क्लिक करेंगे, अजय कुमार पे, तो अजय कुमार को हमने बाईस पे सेल किया है और तीन सौ अट्ठाईस रुपये की सेल करी है। तो अब इसकी जो आइटम है, आइटम की अगर हम लेबल देखना चाहिए तो आइटम को अब यहाँ से हम रो लेबल में डाल देंगे, तो आइटम की इसकी डिटेल है वो भी आपके इसके साथ में ही आ जाएगी। आज तक हमने अजय कुमार को बाल पेन पंद्रह, पेंसिल सात, इस तरीके से आप कस्टमर अलग सेलेक्ट करोगे। मान लीजिए सुमित को भी हमने सेलेक्ट कर लिया, तो सुमित को हमने अभी तक जो सामान सेल किया है वो बॉल पेन है, दस क्वांटिटी सेल करी है, एक सौ चालीस रुपये, बुक दस और पंद्रह सौ रुपये की। अगर आप इसके अंदर पर क्वांटिटी का रेट भी अगर आप इसमें साथ हम डालना चाहें तो हम इसको रेट को भी इसके साथ यहाँ पर ड्रैग कर देंगे। अब यहाँ पर देख रहे हो इसकी जो क्वांटिटी है दस पीस है, रेट चौदह है तो एक सौ चालीस, और इसकी जो बुक्स है वो दस है, एक का रेट एक सौ पचास रुपये तो पंद्रह सौ रुपये की वैल्यू है। अगर आप इसकी जो रेट पहले लेना चाहो, क्वांटिटी बाद में लेना चाहो, या अमाउंट सेल की अमाउंट आप पहले लेना चाहते हो, तो आप यहाँ से इसको चेंज भी हम कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा हम बड़ा कर लेते हैं। अब जैसे कि यहाँ पर आपको जो सीरियल दिख रहा है, अभी क्वांटिटी पहले आ रही है, रेट पहले आ रहा है और उसके बाद में अमाउंट आ रही है। तो अगर आप अमाउंट को क्वांटिटी को यहाँ से ड्रैग करके नीचे कर दोगे तो अब क्वांटिटी है जो बिल्कुल लास्ट में आ जाएगी और इसकी वैल्यू है टोटल वो पहले आ जाएगी। तो इस तरीके से आप अमाउंट वाइज भी इसको फिल्टर कर सकते हो। अब जैसे अमाउंट वाइज हमने फिल्टर कर लिया, कस्टमर को वापस हम ऑल करेंगे और उसके बाद में अमाउंट पर आ जाएंगे। अब अमाउंट हमने मान ली कि एक सौ चालीस रुपये की डिटेल देखने की इसको सेल किया हुआ है, तो एक सौ चालीस रुपये की जो वैल्यू है वो बॉल पेन हमने सेल करी हुई है। तो इस तरीके से हम टोटल किसी भी तरीके से डाटा को हम यहाँ पे मॉडिफाई तरीके से अलग अलग वैल्यू के तरीके से हम देख सकते हैं। अगर आप इसको लेबल के थ्रू देखना चाहोगे क्वांटिटी को, तो आप इसको क्वांटिटी में अगर इसमें डालोगे तो इसकी क्वांटिटी की इस तरीके से डिटेल आ जाएगी पूरी। बॉल पेन है, टोटल हमने चौदह एक सौ चालीस है क्वांटिटी, फिर इस तरीके से इसका रेट है जो अलग अलग कॉलम वाइज शो करेगा। तो कॉलम में करोगे तो आपका डाटा जो बड़ा हो जाएगा। अगर आप इसको रो लेवल में डालोगे तो रो रो लेवल में इसका डाटा इस तरीके से शो करेगा। तो इसको हम यहाँ से करेंगे टोटल ऑल पे क्लिक। ऑल पे क्लिक करोगे तो आपको सारा डाटा इस तरीके से शो होगा। अभी बॉल पेन पाँच सेल हुए हैं, दस रुपये के हिसाब से भी है, आठ भी बिके हुए हैं, ग्यारह रुपये के हिसाब से है, दस भी बिके हुए हैं, चौदह रुपये के हिसाब से भी है, पंद्रह भी बिके हैं टोटल, और बीस रुपये के हिसाब से भी है। तो इस तरीके से जिस जिस रेट के अकॉर्डिंग आपने सेल किया है उसका सारा डाटा यहाँ पर चेंज हो जाएगा। अगर हम कोई अपने हमारे सीट वन के डाटा में हम कोई चेंजिंग करना चाहते हैं तो उसकी डिटेल हम किस तरीके से शो करेंगे। अब मान लीजिए हमारे पास जैसे ये कस्टमर है राजू, और इसका जो मार्कर, इसकी जो अभी जो शो आ रहा है इसको हम करते हैं यहाँ पे पाँच सौ। तो जैसे हमने यहाँ पे इसको पाँच सौ चेंज किया, एंटर प्रेस किया, अब सीट तीन पे जाते हैं। तो अब हम इसकी डिटेल अगर देखें, अब जो हमने राजू को जो टोटल सेल किया, अगर हम राजू पे जाके क्लिक करते हैं, ओके करते हैं, तो अभी आप देख रहे हो जो राजू का मार्कर का जो डिटेल अभी यहाँ पर सौ ही आ रही है, और जबकि यहाँ पर हमने इसको पाँच सौ कर दिया है। तो अगर इसको हम डाटा को रिफ्रेश करना पड़ेगा, कोई भी हम चेंजिंग करेंगे तो डाटा को रिफ्रेश करने के लिए वापस हम इस डाटा के टैब पर आएंगे और इसमें आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा रिफ्रेश ऑल का। हम रिफ्रेश ऑल पर क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर देख रहे हो इसका मार्कर की जो वैल्यू वो पाँच सौ यहाँ पर भी हो जाएगी। तो इस तरीके से अगर आप साइड पे क्लिक करोगे तो आपकी जो Pivot table की जो फील्ड है वो यहाँ से गायब हो जाएगी। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो पिवट जो फील्ड का जो ये ऑप्शन विंडो है ये हमारे सामने आ जाएगी। तो इस तरीके से हम जैसे भी चाहें उस तरीके से हम इस डेटा को चेंज कर सकते हैं, किसी भी तरीके से व्यू हम कर सकते हैं। अगर हमें यहाँ से हटाना तो वापस हम इसको यहाँ से ड्रैग कर देंगे तो यहाँ से अभी जो फिल्टर का हमें ऑप्शन दिख रहा था वो यहाँ से हट जाएगा। तो इस तरीके से अगर आपको डेट वाइज अगर आपको डाटा देखना है तो डेट वाइज को भी आप रो लेवल में डाल सकते हो, तो इसकी डेट भी आपको बिल्कुल साथ में शो करेगी। अगर आप डेट को फिल्टर में डालोगे तो यहाँ पर डाटा का फिल्टर में आ जाएगी। अब आप डेट वाइज देख सकते हो भी आपने दो चार में क्या ट्रांजेक्शन करी है, तो दो तारीख में ये ऑप्शन दिखेगा, यानी कि दो तारीख में आपने बॉल पेन है जो दस सेल किए हैं चौदह रुपये के हिसाब से, एक सौ चालीस, उसके बाद में पंद्रह भी सेल हुए हैं बीस रुपये के हिसाब से, तीन सौ रुपये के हो गए। तो इस तरीके से आपको डिटेल दिखाएगा। अगर आपको ये चीज़ देखना चाहिए भी जो पंद्रह की क्वांटिटी है वो आपने किसको सेल करी है, तो पंद्रह पर आके आप डबल क्लिक करेंगे हम तो इसके अंदर हमारी जो वैल्यू है वो सारी शो हो जाएगी।
इस पे यानी कि पंद्रह की जो बेची है वो आपने अजय कुमार को बेची है, दो हज़ार में बॉल पेन बेचे हैं, बीस रुपये का रेट है। क्योंकि अब इसमें आप देख रहे थे भी हमारा जो मेन फील्ड का जो रेंज है इसके अंदर नाम नहीं आ रहा था, तो नाम का अगर कोई डिटेल आपको अलग से डाटा तैयार करना है तो इस पर डबल क्लिक करके जैसे हम क्लिक करेंगे तो अलग डाटा तैयार हो जाएगा, अलग सीट तैयार हो जाएगी। अब इसका रिपोर्ट हमें देखना चाहिए भी जो पेंसिल है दो सौ किसको सेल हुई है, इस पर डबल क्लिक करेंगे तो इसका नाम भी आप देख रहे हो अलग सीट तैयार हो जाएगी, प्रवीण का नाम शो करेगा, क्वांटिटी इसको हमने दो सौ सेल करी है। तो इस तरीके से दोस्तों हमारे पास अब तो ये जैसे डाटा हमारे पास बहुत कम है तो जल्दी शॉर्ट हो गया, हम इसको वैसे भी मतलब चेक करके बता सकते हैं भी किसको अभी तक हमने कितना सामान सेल किया है। तो अगर काफ़ी सारा डेटा ऑफिशियली अगर प्रैक्टिकली बात करें तो बहुत हज़ारों की संख्या में हमारे पास रिकॉर्ड होते हैं, क्योंकि एक दिन के अंदर सौ से दो सौ कस्टमर भी हमारे पास आते हैं, दो सौ उसके बाद में आइटमें भी हमारे पास हज़ारों की संख्या में हो सकती है। तो इस तरीके से उसको उस वक्त है जो डाटा को शॉर्ट करना थोड़ा सा मुश्किल काम हो जाता है, तब हमें Pivot table की जरूरत पड़ती है। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना, दोस्तों में शेयर भी जरूर कर देना। और दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वो भी कर लेना, क्योंकि हम आगे भी आपके लिए इसी तरीके की वीडियो लाते रहेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।